Hello everyone, welcome back to my YouTube channel GeographicALLY. आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कंस्ट्रक्शन करना किसका, conical projection with two standard parallel. पिछली वीडियो में हम लोगों ने conical projection with one standard parallel को डिस्कस करा था, आज टू स्टैंडर्ड पैरेलल को डिस्कस करेंगे। ओके, सो सबसे पहले ये देखते हैं कि टू स्टैंडर्ड पैरेलल का यहाँ मतलब क्या है। सो, अगर ये हमारा एक, अ, स्फीयर है या ग्लोब है, इस पे अगर हम लोग एक कोन प्रोजेक्ट करते हैं, cone as a developable surface लेते हैं और फिर इस पे अगर ग्रेटिक्यूल्स बनाते हैं, तो अगर ये कोन किसी दो जगह पर टच कर रहा है, ओके, then ये दोनों जगह ये टू स्टैंडर्ड पैरेलल्स हो जाएंगी। ओके, अगर सिर्फ एक जगह चेक, अ, टच कर रहा होता then it will be one standard parallel, और अगर दो जगह टच कर रहा है then it will be known as two standard parallel. अब क्वेश्चन क्या कहता है, draw a conical projection with two standard parallel with the following details. R F दिया है, लैटिट्यूडनल एक्सटेंट दिया है twenty degree north to eighty degree north, longitudinal extent दिया है, degree interval that is ten degree, and दो स्टैंडर्ड पैरेलल दिए फोर्टी डिग्री एंड सिक्सटी डिग्री। ये सारे डिटेल्स आपको क्वेश्चन में मिलेंगे, आपको इसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ये सब आपको मिलेगा। अब आपको कंस्ट्रक्शन करना है। सो, जैसे हम लोग ने वन स्टैंडर्ड पैरेलल में कंस्ट्रक्शन किया था, टू, तो यहाँ पर तीन स्टेप में कंस्ट्रक्शन होगा। तो पहला है, first we will calculate the radius of the projection. तो रेडियस ऑफ द प्रोजेक्शन निकालने के लिए हम लोग actual radius of the earth को कंसीडर करते हैं, that is six thirty five triple zero triple zero centimetre में, because R F is in centimetre. फिर रेडियस निकालने के लिए हम लोग रेडियस ऑफ द अर्थ को आर एफ से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो आर एफ, अ, फ्रैक्शन में है, तो one upon one two five triple zero triple zero को हम लोग six three five triple zero triple zero से मल्टीप्लाई करेंगे, तो हमारा ये, अ, रेडियस ऑफ द अर्थ आ गया, रेडियस ऑफ प्रोजेक्शन आ गया, सॉरी 5.08 सेंटीमीटर। आपके जो आर एफ दिया होगा, जैसे आपको अगर 1 लाख दिया है या 2 लाख दिया है, तो आप वो आर एफ से मल्टीप्लाई करेंगे। हमारे यहाँ one twenty five, one is to one twenty five, triple zero triple zero दिया है, तो हमने उससे मल्टीप्लाई किया है। आपको जो दिया जाएगा आप उससे करेंगे। तो इससे तो हमारा पहला स्टेप हो गया, that is radius of projection. अब स्टेप 1 में हम लोग कंस्ट्रक्शन करेंगे, जिसमें हम लोग एंगल्स बनाएंगे। तो उसके लिए हमें प्रोट्रैक्टर, एक स्केल और एक पेंसिल, इसको ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक, अ, 5.08 सेंटीमीटर की लाइन खींच लेंगे। हम लोग ने इस कॉपी को एडजस्ट किया। अब हम लोग ने क्या किया, यहाँ पर एक 5.08 सेंटीमीटर की लाइन खींच ली, स्ट्रेट लाइन, और इधर भी 5.08 सेंटीमीटर की लगभग लाइन खींच ली।
ओके, स्ट्रेट लाइन मतलब यहाँ पर 90 डिग्री एंगल होना चाहिए। अब we will take compass. Compass लेकर कंपास से हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर हम लोग अपना पॉइंट रखेंगे कंपास की निब, और 5.08 सेंटीमीटर जो हमारा रेडियस है उसका एक क्वार्टर सर्कल हम लोग कंस्ट्रक्ट करेंगे। ये हम लोग ने कर दिया। ओके, अब हमारे पास एंगल्स कौन-कौन से दिए थे? हमारे पास पहला standard parallel 40 degree, second standard parallel 60 degree और डिग्री इंटरवल 10 डिग्री। तो ये तीनों एंगल्स हम लोग कंस्ट्रक्ट करेंगे सबसे पहले। तो हम लोग ने प्रोट्रैक्टर लिया, हम लोग ने यहाँ पर रखा और हम लोग ने सबसे पहले 10 डिग्री का मार्क लगा लिया, उसके बाद 40 डिग्री का एंड then 60 degree का मार्क लगाने के बाद हम लोग इसको इस पॉइंट से वापस मिला देंगे। ये हम लोग ने मिला दिया, ये हो गया 40 डिग्री का एंड ये हो गया हमारा 10 डिग्री का। ओके, तो ये हमने मार्क कर लिया। सो हम लोग इसको अब नाम देंगे। इसका नाम हम लोग ने रखा ए, इसका बी, नेमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है because हम लोग को अभी मेजरमेंट्स आगे लेने हैं। सी, ये डी, ये ई एंड ये एफ। ओके, अब नेक्स्ट स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, हम लोग ये डिस्टेंस लेंगे बी और सी के distance. Okay, B C distance हम लोग ने ली अपने कंपास से और फिर ए पॉइंट पर रखकर एक हम लोग ने फिर से यहाँ पर आर्क लगा दिया। ये हमारा आर्क लग गया किस डिस्टेंस का, this is the distance of B C. यहाँ पर मैं लिख देता हूँ ताकि आपको आसानी हो, बी सी। ओके, अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग ने तीनों सारे एंगल्स बनाए, उसके बाद बी सी का डिस्टेंस लेकर के हम लोग ने यहाँ पर आर्क लगा लिए। Okay, so now we will, what will do, जो हमारा ये कौन सा एंगल है 40 डिग्री का, this is 40 degree. हम लोग यहाँ पर इसलिए नहीं लिख रहे हैं because यहाँ पर बहुत हौच-पौच हो जाएगा फिर। ओके, इसलिए यहाँ पर हम लोग लिख रहे हैं 60 degree. Okay, and this is 10 degree. अब जो 40 डिग्री की लाइन है उसको हम लोग ये जो हमारी वर्टिकल लाइन है इससे मिला देंगे। ये हम लोग ने मिला दिया जहाँ पर ये आर्क टच कर रहा है, this arc and जो हमारा 40 डिग्री का लाइन है, हम लोग ये जहाँ पर ये आर्क और ये डिग्री वाली लाइन 40 डिग्री जहाँ मिलेगी उसको डी, इसको ए एफ से मिला देंगे एंड सिमिलरली 60 डिग्री वाले भी मिला देंगे। ये हम लोग ने मिला दिया। ओके, सो हम लोग इसको नाम दे देंगे। इसको हम लोग नाम रख दिया ई एफ जी और ये H and this I and this is J. Okay, so ये सारे नाम हम लोग ने रख लिए। ये हमारा फिगर 1 हो गया, फिगर अब हम लोग कंस्ट्रक्ट करेंगे फिगर टू इसी को यूज़ करके। इसमें भी हम लोग कंपास लेंगे। सबसे पहले हम लोग एक स्ट्रेट लाइन लेंगे, will draw a straight line, pencil से हम लोग ने बना लिया। अब हम लोग इस पर क्या करेंगे, डी ई डिस्टेंस लेंगे। We will take D E distance, D और E, will take D E distance. ये वाला जो हमारा इंटरवल है, मतलब जो हमारा दोनों स्टैंडर्ड पैरेलल में डिफरेंस है, फोर्टी और सिक्सटी के बीच में जो डिफरेंस है वो वाला हम लोगों ने लिया और हम लोगों ने यहाँ पर जो नीचे वाला पॉइंट है यहाँ से एक आर्क लगा दिया। ओके, आपको दिख रहा होगा पेंसिल से लगा है, थोड़ा सा लाइट है, but it must be visible. अब हम लोग क्या करेंगे, first will take G H, will take G H, G H लेकर हम लोग एक ऐसे इसके, अ, लेफ्ट हैंड साइड पे एक आर्क लगा देंगे इस वाले पॉइंट से। ओके, यहाँ से। Next we will take I J, जिसको हम लोग यहाँ से आर्क लगा देंगे। ओके, अब हम लोग पेंसिल लेंगे और रूलर लेंगे। फिर ये वाले पॉइंट और ये वाले पॉइंट, पहले हम लोग क्या करते हैं, इसको मिल, मिला देते हैं। We will, हम लोग पहले यहाँ पर स्ट्रेट लाइन खींच के मिला दिया, यहाँ पर भी हम लोग ने मिला दिया। अब ये आर्क वाले पॉइंट, इसको हम लोग ने नाम रख दिया जी, because जी एच था तो जी डैश एच डैश, और इसको रख दिया I dash और जे डैश। फिर हम लोग ने जी डैश और जे डैश को आपस में मिला दिया और एक स्ट्रेट लाइन खींच के यहाँ पर, जहाँ पर हमारा ये पॉइंट आ रहा है, ये, ये जो हमारे, अ, वर्टिकल लाइन खींची थी और जी डैश I dash वाली लाइन से हम लोग ने इसको मिला दिया, इसको हमने नाम दे दिया P. Okay, this will be P. तो ये हमारा हो गया फिगर टू। हमने इसमें क्या किया, सबसे पहले एक, अ, हॉरिजॉन्टल लाइन खींची, फिर E D, this is E D, हम लोग ने ई डी डिस्टेंस लिया, यानी कि जो डिफरेंस बिटवीन हमारा, अ, दोनों, अ, स्टैंडर्ड पैरेलल है, फोर्टी और सिक्सटी के बीच में जो डिफरेंस है, इसके बीच में डिफरेंस हम लोगों ने यहाँ पर मार्क किया। Then हम लोगों ने जी एच डिस्टेंस लिया, यहाँ से एक एस आर लगाया, then I J distance लिया, यहाँ से एक एस आर लगाया। ओके, लेफ्ट हैंड साइड में। फिर एच डैश को जी डैश से मिला दिया, जे डैश को I dash से मिला करके एक स्ट्रेट लाइन हम लोगों ने स्लैंटिंग लाइन मिला दी और इस हॉरिजॉन्टल लाइन से हम लोगों ने इसको इंटरसेक्ट करा दिया। जहाँ पर ये दोनों लाइन्स मीट करेंगी उसको हम लोग पी मार्क कर लेंगे। तो ये दोनों हमारे कंस्ट्रक्शंस हो गए। ये हमारा फिगर वन, अब फिगर टू। अब हम लोग बनाएंगे figure three, that is our main map projection. तो फिगर थ्री में हम लोग ग्रेटिक्यूल्स बनाएंगे, मतलब ग्रिड नेटवर्क बनाएंगे लैटिट्यूड्स और लॉन्गिट्यूड्स का। तो इसमें हम लोग को ये ध्यान रखना है, जो हमारा ये सी बी डिस्टेंस है, this will be taken as जो हम लोग, अ, लैटिट्यूड्स बनाएंगे, लैटिट्यूड्स, एंड ये वाला फिगर हम लोग यूज़ करेंगे लॉन्गिट्यूड्स बनाने के लिए।
ओके, तो हम लोग जल्दी से बनाते हैं। हम लोगों को सबसे पहले एक पॉइंट पी रखना है, will take point P और इस पर हम लोग एक सीधी लाइन बना देंगे। Will draw a straight line from point P. उन्हें बना दी, इसको मैं थोड़ा ऊपर कर देता हूँ ताकि आपको दिखे। ओके, अब हम लोग क्या करेंगे, will take our compasses. Compass लेने के बाद सबसे पहले हम लोग ये देखेंगे कि ये वाले फिगर से हम लोग को यूज़ करना है और इससे हम लोग को पहले स्टैंडर्ड पैरेलल्स बनाने हैं। तो हम लोग P से डिस्टेंस लेंगे, ओके, और ये H तक, यहाँ तक नीचे तक ये डिस्टेंस लेकर के यहाँ से हम लोग एक पहले आर्क लगा देंगे। We will make an arc. Okay, this will be our, ये हमारी कौन सी स्टैंडर्ड पैरेलल होगी, ये हमारी होगी 60 डिग्री। ओके, उसके बाद हम लोग ये मार्क करेंगे। ओके, यहाँ से हम लोग ने P से IJ वाला डिस्टेंस मार्क किया और फिर हम लोग यहाँ पर एक और आर्क लगा देंगे। Okay, this will be, sorry, this will be 40 degree and this will be 60 degree. तो हमारी दो स्टैंडर्ड पैरेलल जो कि 40 डिग्री एंड 60 डिग्री थी वो हमारी बन चुकी हैं। अब हम लोग को ये देखना है कि हमारा लैटिट्यूडनल एक्सटेंट क्या था। लैटिट्यूडनल एक्सटेंट हमारा 20 degree north to 80 degree north था। तो 60 के ऊपर 70 और 80 इंटरवल कितना था, 10 डिग्री, इंटरवल वाज 10 डिग्री। तो 60 के ऊपर हमारा 60 के ऊपर 70 एंड 80 रहेगा और इधर नीचे 20 था तो 60 के बाद 50, then 40, then 30, then 20। तो हमारा पूरा ये लैटिट्यूडनल एक्सटेंट बन जाएगा। तो हम लोग 10 डिग्री का वो लेंगे इंटरवल, यहाँ से सी बी वाला डिस्टेंस ले लेंगे because ये वही है सी बी। अब हम लोग यहाँ से मार्क लगाना स्टार्ट करेंगे। तो ये हमारा हो गया 70 एंड then ये हमारा हो गया 80। देन यहाँ से हम लोग नीचे मार्क करेंगे, ये हो गया हमारा 50, ये हो गया हमारा, ये हमारा 40 था है ही पहले। ओके, ये हमारा हो गया 50, ये वाला हमारा 40 है ही। अब 40 से नीचे हम लोग क्या चाहिए, 30, will take, will are 30 और 30 के बाद हम लोग नीचे एक 20 बनाएंगे। सो ये हमारे सारे आर्क्स लग गए लैटिट्यूड्स के। ओके, इनको अभी हम लोग कंप्लीट करेंगे, पूरा आर्क बनाएंगे बाद में। अब हम लोग बनाते हैं लॉन्गिट्यूड्स। लॉन्गिट्यूड बनाना थोड़ा टिपिकल है इसमें। तो सबसे पहले हम लोग लेंगे जी एच की डिस्टेंस।
जी एच की distance, G sorry G dash H dash की डिस्टेंस। ये जो हमारा है, ये हमारा कौन सा लेंथ है, मतलब ये जो हमारा G S G dash H dash है, ये हमारा ये वाला है, ओके, जी जी एच वाला। तो ये किस किससे बन रहा है, फोर्टी डिग्री से। तो फोर्टी डिग्री की लैटिट्यूड कौन सी है, ये। तो यहाँ से हम लोग आर्क लगाना स्टार्ट करेंगे। ये हमारे लॉन्गिट्यूड्स होंगे, this will be our longitudes. Longitudinal extent क्या है हमारा, sixty degree west to sixty degree east. तो सिक्सटी डिग्री यानी इधर सिक्सटी होगा और इधर सिक्सटी होगा, बीच में ज़ीरो टेन से लेके फिफ्टी तक, सिक्सटी तक, और इधर सिक्सटी तक। ओके, तो ये हमारा हो गया ज़ीरो डिग्री लाइन, ये हो गई हमारी। आप अपने क्वेश्चन के हिसाब से इसको वैरी करेंगे, क्वेश्चन में अलग अलग दिया होगा। तो ये हो गया हमारा सिक्सटी, सॉरी ज़ीरो के बाद ten, then we'll have twenty, then we'll have thirty, then we'll have forty, then we'll have fifty, then we'll have sixty. Okay, similarly इस तरफ भी सेम लैटिट्यूड्स हैं, ten, so zero ten twenty thirty forty fifty sixty, zero ten twenty thirty forty fifty sixty, तो sixty degree west to sixty degree east. अब हम लोग ये वाला डिस्टेंस लेंगे, जे डैश आई डैश वाला। अब हम लोग ये हमारा किस कितना कौन सा डिस्टेंस है, ये वाला आई जे वाला। तो ये वाला सिक्सटी डिग्री से है, तो सिक्सटी डिग्री पे आर्क्स बनाएंगे लैटिट्यूड्स के। तो इधर भी टेन ट्वेंटी, आपको ध्यान रखना है कि जहाँ पर आपने आर्क बनाया उसी के बाद उसी के आगे बनाना है। Thirty forty fifty and sixty. Okay, similarly यहाँ पर भी तो इधर zero ten twenty thirty forty fifty sixty, zero ten twenty thirty forty fifty sixty. अब हम लोगों को क्या करना है, what we have to do, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इस प्रोजेक्शन की बाउंड्रीज बनाएंगे। तो सबसे पहले जो हम लोगों का सबसे लास्ट वाला वो है, कहते हैं ये वाला लैटिट्यूड, हम लोग इसका आर्क बना लेते हैं। थोड़ा सा नीचे ऊपर बन गया है हम लोग, ये हमने इसका आर्क बना लिया। ओके, तो इसका आर्क बनाने के बाद हम लोग इसकी बाउंड्री कर लेते हैं पहले। तो ये लास्ट वाला मेरा, हम लोग क्या करना है, ये सारे पॉइंट्स आपस में मिलाने, ये वाले पॉइंट, ये वाले और पी। कुछ पॉइंट हो सकता है ना मिले, लेकिन सारे पॉइंट्स मिल जाते हैं लगभग। तो जो पॉइंट्स नहीं मिल रहे हैं तो उससे आप ज़्यादा परेशान मत होइए, वो because हम लोग कंपास और रूलर से बनाते हैं, इस वजह से थोड़ा सा डिस्टॉर्शंस हो जाते हैं। सिमिलरली देखिए सारे पॉइंट्स मिल रहे हैं लगभग हमारे। ओके, ये ऐसे जाएगा और जो नहीं मिल रहा है उसको आप नीचे वाले से मिला दीजिए ऐसे, तो ऐसे जाएगा। उसके बाद ये हमारा ऐसे, इधर वाले भी हमने मिला दिए, इधर वाले मिला दिए, दिस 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 दिस। तो हम लोगों ने ये सारे पॉइंट्स मिला दिए हैं। नाउ अब हम लोग क्या करेंगे, जो हमने लैटिट्यूड्स बचे हुए हैं उनको हम लोग बना लेते हैं। तो यहाँ पर हमने वापस से अपना कंपास रखा और इस डिस्टेंस पे जहाँ पर हमने ये हमारा जो है फोर्टी फिफ्टी, फिफ्टी डिग्री वाली लाइन, इसको हम लोगों ने कंप्लीट कर ली। अब पूरा बनाने की ज़रूरत नहीं है, अब सिर्फ हम लोग बाउंड्री तक बनाएंगे। उसके बाद हम लोग ने ये, ये वाली लाइन रखी, बीच वाला इसमें रखा और ये बना दिया। जहाँ जहाँ हम लोगों ने आर्क्स लगाए थे, जैसे यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, वैसे हम लोग सारे आर्क्स को कंप्लीट कर लेते हैं अपने कंपास से। इसको प्लीज़ कंपास से बनाइएगा, हाथ वाथ से बनाने की ज़रूरत नहीं है, because number नहीं मिलेंगे फिर आपको। Then this final वाला ये हम लोगों ने ऐसे कंप्लीट कर लिया। तो ये हो गया हमारा प्रोजेक्शन, अ, ग्रेटिक्यूल रेडी। अब हम लोग इसमें थोड़ा सा इसको क्लीन करेंगे, जितनी इस एक्स्ट्रा चीज़ें बनी उसको रब करेंगे। ओके, इसको हम लोगों ने अब क्लीन कर लिया है। तो ये हमारी ये स्टैंडर्ड पैरेलल है फोर्टी एट डिग्री, तो इस पर हम लोग लिख देंगे स्टैंडर्ड पैरेलल, और यहाँ पर भी सिक्सटी डिग्री वाले पे भी हम लोग स्टैंडर्ड पैरेलल लिख देंगे, स्टैंडर्ड पैरेलल आप लोग पूरा लिखेंगे। अब हम लोग इसे लेबल करेंगे, ये हम लोग ने पी बना दिया, ये फोर्टी है तो ये होगा हमारा थर्टी, ये होगा हमारा twenty, forty, then fifty, sixty, seventy, eighty. This is zero degree, ten, twenty, thirty, forty, fifty and sixty.
Ten, twenty degree, thirty degree, forty degree, fifty degree and sixty degree. ये हमारा वेस्ट, ये हमारा ईस्ट, ये हमारा नॉर्थ एंड दिस इज आल्सो हमारा नॉर्थ। तो ये लेबलिंग करने के बाद अब ये टोटल पूरा प्रोजेक्शन बन के रेडी हुआ है। इसमें कुछ कॉलेजेस में ये बोला जाता है कि इसको आप ब्लैक स्केच से बनाइए या ब्लैक पेन से बनाइए। तो अगर ऐसा बोला गया है तो आप इसको ब्लैक पेन से आउटलाइन कर दीजिए। आप इस कंपास में ब्लैक पेन लगा के डायरेक्ट बना सकते हैं, लेकिन उससे एक्यूरेसी नहीं आती है, उससे बहुत बार गलत हो जाता है, इसकी वजह से आपको प्रॉब्लम झेलनी पड़ेगी, आपको दोबारा बनाना पड़ सकता है। सो पेंसिल से बनाइए, ज़्यादा सही है। ज़्यादातर स्कूल्स में या कॉलेजेस में पेंसिल से एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो ये हमारा हो गया। इधर हम लोग लिख देंगे वेस्ट, इधर लिख देंगे ईस्ट। ओके, तो ये हमारा प्रोजेक्शन बनके तैयार हो गया। ऊपर लिख देंगे one standard parallel conical projection and R F लिख देंगे। तो ये बन के तैयार हो गया हमारा two standard parallel conical projection, that is forty degree and sixty degree. अब इसका यूज़, इसकी प्रॉपर्टीज़ को डिस्कस करेंगे हम लोग। हम लोग देखेंगे टू स्टैंडर्ड पैरेलल की properties. Scale is true only at standard parallels and not at every parallel. तो हमने जो प्रोजेक्शन बनाया था इसमें दो स्टैंडर्ड पैरेलल थी, तो जो स्केल होती है हमारी वो इन्हीं दोनों जगह पे ट्रू होती है, बाकी पैरेलल्स पे ये गलत होती है, it is distorted. Scale is true at each longitude, her longitude पे इसकी स्केल ट्रू होती है। It is more accurate and true as compare to one standard parallel. जो one standard parallel conical projection होता है उससे काफ़ी एक्यूरेट होता है और काफ़ी सही होता है। And it is neither an orthomorphic nor an homolographic projection. जब भी प्रोजेक्शन बनाते हैं, इस पर जो हम लोग मैप बनाते हैं तो उस मैप का ना ही शेप प्रिजर्व रहता है, it is not true shape and neither it is true area. तो ना ही ये ऑर्थोमॉर्फिक है और ना ही ये होमोलोग्राफिक है। नेक्स्ट, इस पूरे मैप पे हम लोग वर्ल्ड का मैप नहीं बना सकते बिकॉज ये conical projection है, इस पर ज़्यादातर ट्रॉपिकल एरियाज दिखाते हैं। It can not be use for making maps of polar areas. Polar areas के मैप्स हम लोग इस पर नहीं दिखा सकते। ओके, नेक्स्ट हम लोग इसके यूजेस देखते हैं। यूजेस में ये है कि इसका जो शेप है, shape and area gets distorted as the distance from standard parallel increases. Distance from, जैसे ये दो स्टैंडर्ड पैरेलल है हमारी, यहाँ से जैसे हम लोग ऊपर जाते हैं, जैसे नीचे जाते हैं या ऊपर जाते हैं, तो शेप और एरिया ये डिस्टॉर्ट होता है, टूटने लगता है। इसकी वजह से जिन कंट्रीज़ में लैटिट्यूडनल एक्सटेंट ज़्यादा होता है उनको हम लोग उस पर नहीं दिखा सकते। जैसे रशिया है, इसका लैटिट्यूडनल एक्सटेंट बहुत ज़्यादा है, अफ्रीका, इसका लैटिट्यूडनल एक्सटेंट बहुत ज़्यादा है, तो इस पर हम लोग नहीं दिखा सकते। इस पर हम लोग जनरली यूरोप और ऑस्ट्रेलिया की कंट्रीज़ और स्टेट्स को दिखाने के लिए यूज़ करते हैं। तो ये हम लोगों ने देखा conical projection two standard parallel कैसे बनता है और इसकी क्या प्रॉपर्टीज़ और क्या यूजेस होते हैं। और वन स्टैंडर्ड पैरेलल के बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं पहले से ही। सो वीडियो में कुछ प्रॉब्लम हो, कुछ दिक्कत हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिएगा। वीडियो पसंद है तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को। Thank for watching and Jai Hind.